नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S Exam Prep IAS Hindi के इस यूट्यूब चैनल पर। आज है 17 अप्रैल 2023। आज हम लोग देखेंगे कि हमारी Daily Quiz में हमारी Prelims के लिए कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। सबसे पहला प्रश्न, आपके सामने दो कथन दे रखे हैं और इस कथन को पढ़ने के बाद आपके मन में एक रोग के बारे में आ रहा होगा, उसकी आपको पहचान करनी है। यह रोग लाल रक्त कोशिकाओं की प्रारंभिक मृत्यु का कारण बनता है। भारत सरकार ने 2047 तक इस बीमारी को खत्म करने के लिए एक मिशन की शुरुआत की है। ये आपके सामने ऑप्शंस हैं, वीडियो को पॉज करके इसको लगाइए। अब देखिए यहां पर ये न्यूज चर्चा में क्यों आई, इंडियन एक्सप्रेस के अंदर एक आर्टिकल है। आप इस फोटो में एक व्यक्ति को देख पा रहे हैं, इनका नाम है डॉक्टर रमेश कात्रे। इन्होंने सिकल सेल एनीमिया रोग के ऊपर बहुत सारा शोध किया है, ठीक है। बहुत बार सरकार को इस बारे में बोला है कि इस पर्टिकुलर टॉपिक को आप अपनी टेक्स्ट बुक में शामिल करिए, बट उस पर कोई एक्शन हुआ नहीं। अब जाके यहां पर यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, जिसको हम लोग यूजीसी जानते हैं, उसने रिक्वेस्ट करा है सारे हायर सेकेंडरी इंस्टीट्यूशंस को कि इसके ऊपर एक चैप्टर टेक्स्ट बुक में शामिल करा जाए। तो यहां से हमारे लिए सिकल सेल एनीमिया रोग जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए, जैसा कि आप इस डायग्राम में देख पा रहे हो, हमारी जो नॉर्मल रेड ब्लड सेल्स होती है ना, जिनको हम लोग आरबीसी बोलते हैं, तो वो इस टाइप से होती हैं, ठीक है। इन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं, ये देखिए नॉर्मल एरिथ्रोसाइट। एरिथ्रोसाइट क्यों बोलते हैं इसको? देखिए जो ये साइट होता है ना, इसको बोलते हैं सेल यानी कि कोशिका, और एरिथ्रो जो होता है इसी को हम लोग बोलते हैं बेसिकली रेड ब्लड। तो अब इसको मिला के हम लोग क्या पढ़ते हैं, रेड ब्लड सेल। तो नॉर्मल हमारी बॉडी में आरबीसी का स्ट्रक्चर जो होता है वो जो आप देख रहे हो इस टाइप का होता है। बट जब किसी व्यक्ति को सिकल सेल एनीमिया हो जाता है तो उसके आरबीसी इस टाइप की आर्किटेक्चर ले लेते हैं। अब यहां पर समझने वाली बात है कि एक्चुअली में ये होता कैसे है। तो यहां पर देखिए, एक तरीके का हमारी जीन्स में ना एक म्यूटेशन होता है। म्यूटेशन का मतलब आपको समझ में आना चाहिए कि म्यूटेशन मतलब होता है सिंगल पॉइंट में कहीं पर कुछ चेंज हो जाना, यानी कि हमारा जो डीएनए होता है ना, जिस जो नॉर्मल डीएनए का सीक्वेंस होता है उस सीक्वेंस में एक भी पॉइंट में अगर चेंज हो जाएगा तो उस प्रक्रिया को हम लोग म्यूटेशन कहते हैं। अब अगर इसके बारे में स्पेसिफिक बताऊं तो आप ऐसे समझो कि ये हमारा एक क्रोमोसोम है, ठीक है। तो क्रोमोसोम जो होता है ना, इस क्रोमोसोम की नंबरिंग होती है हमारी बॉडी के अंदर। तो बेसिकली क्रोमोसोम 11 जो होता है उस पे यहां पर एक जीन मिलेगा आपको, जिसको हम लोग एच बी बी जीन के नाम से जानते हैं। यही जीन होता है वो किसका निर्माण करता है, वो एच बी का निर्माण करता है, यानी कि हीमोग्लोबिन हमारी बॉडी में बनाता है। इसी जीन के अंदर अगर म्यूटेशन होता है एक सिंगल पॉइंट पे, और वो सिंगल पॉइंट अभी के लिए जान लीजिए कि वो होता है सिक्स्थ पोजीशन, ठीक है। इस पोजीशन में जो नॉर्मल हमारा ब्लड होता है उसमें टी और ए होते हैं, इनकी जगह ये रिवर्स होके ए और टी हो जाता है। तो इस वजह से क्या होता है, यहां पर जो एमिनो एसिड होता है वो बदल जाता है और वो हमारे आरबीसी का जो स्ट्रक्चर है उसको चेंज कर देता है।
अब ये जो स्ट्रक्चर चेंज होता है ना, एक्चुअली में क्या होता है, ऑक्सीजन की यहाँ पर कमी हो जाती है। जब ऑक्सीजन की कमी आरबीसी के अंतर्गत हो जाती है तो वो इस तरीके से हो जाते हैं। वापस अपने प्रश्न पर लौटते हैं तो लाल रक्त कोशिकाओं की प्रारंभिक मृत्यु का कारण बनता है, एकदम सही है। और भारत सरकार का लक्ष्य है कि 2047 तक इस बीमारी को पूरी तरीके से खत्म करेंगे। तो यहाँ पर ये जो दो कथन है ये किस रोग की तरफ डिनोट करते हैं, वो है सिकल सेल रोग। तो पहले का ऑप्शन हो जाएगा सी। अगला प्रश्न देखते हैं, कितने कथन सत्य हैं। आपके सामने तीन कथन दे रखे हैं। केवल भारत के सर्वोच्च न्यायालय के पास रिट जारी करने की शक्ति है। अधिकार प्रच्छा किसी मंत्री स्तरीय कार्यालय के विरुद्ध जारी नहीं की जा सकती। यह विशेषता अमेरिका का जो संविधान है उससे उधार ली गई है। बहुत बेसिक सा प्रश्न है, परंतु जिसके फंडामेंटल अच्छे होंगे वही इस प्रश्न को कर पाएगा, तो इसको करने का प्रयास करिए। अब ये चर्चा में इसलिए आया क्योंकि एक एनजीओ है, उस एनजीओ का नाम है एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स। इसने बेसिकली सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक रिट फाइल करी है और एक इलेक्शन कमिश्नर है, उनकी नियुक्ति को लेकर इन्होंने प्रश्न उठाया है कि इनकी नियुक्ति जो आपने एक पैनल सुझाया था कि जिसमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रहेंगे, एक ऑपोजिशन का लीडर रहेगा और प्रधानमंत्री रहेंगे, ठीक है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये पैनल का गठन करा गया था। तो इस विधि का पालन यहां पर इलेक्शन कमिश्नर के नियुक्ति में नहीं हुआ है, इस वजह से ये एनजीओ सुप्रीम कोर्ट गया है। तो अब यहां पर हमको पता होना चाहिए आर्टिकल 32 जो है वो यहां पर व्याख्या करता है कितने टाइप की रिट्स होती हैं। तो आज मैं आपसे हर डीक्यू के बाद एक प्रश्न पूछता हूं, तो मेरा आपसे प्रश्न यही रहेगा कि आर्टिकल 32 के अंदर जितनी रिट्स हैं कमेंट करके उनको जरूर बताइएगा। तो केवल भारत के सर्वोच्च न्यायालय के पास रिट जारी करने की शक्ति गलत हो जाता है। अधिकार प्रच्छा किसी मंत्री स्तरीय कार्यालय के विरुद्ध जारी नहीं की जा सकती, एकदम सही कथन है। विशेषता अमेरिकी संविधान से उधार ली गई है, गलत हो जाएगा। यह हमने ब्रिटिश संविधान से उधार ली है। तो यहां पर केवल एक ही कथन सही है, वो है दो, तो इसका बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा ए। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कितने कथन सत्य हैं। एक सकारात्मक हिंद महासागर द्विध्रुव अल नीनो के प्रभाव को बेअसर करता है। एक सकारात्मक आईओडी यानी कि इंडियन ओशन डाइपोल बोलते हैं की घटना तब घटित होती है जब पश्चिमी हिंद महासागर की द्रोणी पूर्वी द्रोणी की तुलना में अधिक गर्म होती है। आईओडी को इंडियन नीनो के नाम से भी जाना जाता है। ये आपके सामने ऑप्शंस हैं, इसको लगाइए। अब जैसा कि आपको पता है, हम लोगों ने द हिंदू के विश्लेषण में भी चर्चा करी थी कि इस बार जो मानसून है आईएमडी की तरफ से रेटिंग आई थी कि वो नॉर्मल रहने वाला है, ठीक है। इंडियन ओशन डाइपोल जो है जब वो पॉजिटिव रहता है, सकारात्मक रहता है, तो हमारा जो पश्चिमी हिंद महासागर है वो ज्यादा गर्म रहेगा और पूर्वी हिंद महासागर की अपेक्षा। तो जाहिर सी बात है यहां पर बनेगा लो प्रेशर, तो लो प्रेशर बनेगा तो ये अपने आसपास की जो हवाएं हैं उनको आकर्षित करेगा। अब इतनी पूरी बॉडी कैसी है, ये जल निकाय है, तो जाहिर सी बात है जब तापमान अधिक होगा तो वाष्पीकरण होगा और यहीं से आने वाली जो वायु होंगी वो सब इसी वाष्प को अपने अंदर समाहित करेंगी और ऊपर की तरफ उठेंगी तो यहाँ पे बहुत अधिक वर्षा होगी। तो ये भारत में मानसून अच्छा लाते हैं, सकारात्मक, इसीलिए हमने इनको नाम रखा है इंडियन ओशन डाइपोल को कि भारत में अच्छी वर्षा होती है। इसी के विपरीत जो नेगेटिव हो जाएगा उसमें यहाँ पर पश्चिमी की अपेक्षा पूर्व में टेम्परेचर ज्यादा हो जाएगा, तो ये नकारात्मक प्रभाव देता है भारतीय मानसून पर। वापस अपने प्रश्न पर लौटते हैं तो अल नीनो के प्रभाव को बेअसर करता है, बिल्कुल सही कथन है ये। दूसरा भी कथन सही है क्योंकि पश्चिमी हिंद महासागर पूर्वी की अपेक्षा अधिक गर्म होता है। इंडियन ओशन डाइपोल को इंडियन नीनो के नाम से भी जानते हैं। तीसरा कथन भी सही है, यहाँ पर तीनों ही कथन सही है, तो बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा सी। अगला प्रश्न, उत्तरा मेरूर अभिलेख के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से विचार करना है, इसको लगाने का प्रयास करिए। अब देखिए ये उत्तरा मेरूर इंस्क्रिप्शन जो है चर्चा में इसलिए आया क्योंकि प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में इसका जिक्र करा था तमिलनाडु के अंदर। तो तमिलनाडु के अंदर जो इसकी एग्जैक्ट लोकेशन है वो कांचीपुरम जिले में आपको देखने को मिलेगी। उसी जगह पर एक पूरा गांव बसाया गया था। तो ये जो गांव था बेसिकली ना, ये फेमस था यहाँ पर जो मंदिर थे हिस्टोरिकल टेम्पल्स की वजह से, और यहाँ पर जो ये अभिलेख पाए गए उनकी वजह से। इन अभिलेखों से हमें पता लगता था कि उस टाइम की जो राजनीति थी, जो पॉलिटिक्स थी, वो किस टाइप की हुआ करती थी, जिस टाइप का प्रशासन वहां पर जो पल्लवा और चोल करते थे वो कैसा हुआ करता था। तो इनके बारे में यहाँ पर हमको जानकारी मिलती थी। जिस इंस्क्रिप्शन की यहाँ पर बात हो रही है ये बेसिकली चोल साम्राज्य के दौरान यहाँ पर बनाया गया था। अगर स्पेसिफिकली बात करें तो परांतक वन चोल जो थे इनके काल को यहाँ पर उत्तर मेरूर इंस्क्रिप्शन रिफर करता है। वापस प्रश्न पे लौटते हैं, यह तमिलनाडु में स्थित एक चोल काल का शिलालेख है, बिल्कुल सही है। यह उस समय की अर्थव्यवस्था और भारत और दक्षिण पूर्व एशिया के बीच फलते फूलते व्यापारिक संबंधों के बारे में बात करता है, यह गलत हो जाएगा। यह बेसिकली उस टाइम की जो राजनीतिक संरचना है, प्रशासनिक इकाइयां हैं, उनके बारे में बताता है। तो यहां पर बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा ए। 2019 की प्रारंभिक परीक्षा में प्रश्न आया था, निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में कुछ वैज्ञानिक पक्षाभ मेघ विरलन तकनीक तथा समताप मंडल में सल्फेट वायु विलय अंतःक्षेपण के उपयोग का सुझाव देते हैं? ये आपके सामने ऑप्शन है। अब क्लाउड सीडिंग का नाम आपने सुना होगा। तो बेसिकली अगर ये सारी चीजें करी जाती हैं ना, तो ये करा क्यों जाता है? क्योंकि देखो क्या होता है, हमारी पृथ्वी है, ठीक है, ज्योग्राफी में हीट बजट, जो ऊष्मा बजट है वो सबने पढ़ा होगा, तो जितनी ऊष्मा आ रही है उतनी ही वापस रिटर्न में जानी चाहिए। बट होता क्या है कि यहाँ पर पक्षाभ जो मेघ होते हैं इनकी वजह से ये क्या करते हैं, ये वापस जाने वाली जो परावर्तित ऊष्मा की विकिरणें होती हैं इसको ये एब्जॉर्व कर लेते हैं, ऊपर जाने नहीं देते हैं। तो उस वजह से जो धरती का टेम्परेचर है वो क्या होता है, वो बढ़ जाता है। तो इस चीज़ को रिजॉल्व करने के लिए यहाँ पर क्या करा जाता है, पक्षाभ मेघ विरलन तकनीक जो है इसका उपयोग करते हैं। तो अगर बेसिकली इसका जो सबसे परफेक्ट आंसर है वो क्या रहेगा, वो रहेगा डी। जो भूमंडलीय तापन होता है ना, उसको कम करने के लिए यहाँ पर इन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। अभी यहाँ पर विमान से छोटे कण जो होते हैं, ठीक है, उनको जो बादल होते हैं उसके बहाव में छोड़ दिया जाता है, फैला दिया जाता है। इससे क्या होता है, वही जो कण होते हैं ना, उस हाइट पर जो हवा होती है उससे ये नमी प्राप्त करके उसको सोख लेते हैं। तो इन कणों में क्या होता है, नमी आ जाती है। अब जब संघनन का प्रोसेस होगा तो ऐसे कई सारे कण जब आपस में मिल जाते हैं तो इसमें मान लीजिए एक बूंद एक बूंद और मिल गई तो ऐसे बड़ी पानी की बूंद हो जाती है। और जब ये बूंद बड़ी हो जाती है तो यही क्या होता है, संघनन के बाद वर्षा का कारण बनते हैं। ठीक है, अब आज के तथ्य में नजर डालेंगे, पीआईबी का आर्टिकल है, महर्षि एक इनिशिएटिव स्टार्ट करा जा रहा है। पहले आप जान लीजिए कि कॉन्टेक्स्ट क्या है। जी ट्वेंटी के अंदर एम ए सी एस की एक मीटिंग हुई है। अब आप कहेंगे एम ए सी एस क्या होता है, इसका फुल फॉर्म होता है meeting of agriculture chief scientist, ठीक है। और ये किसके तत्वाधान में हुई है, ये एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंडर में हुई है। तो यहाँ पर जी ट्वेंटी से संबंधित जितने भी देश हैं, जितने भी हमने जिन, जितने लोगों को अतिथि के रूप में बुलाया है, उन सबके प्रतिनिधि इस बैठक में भाग लेंगे। और ये हो कहाँ पे रही है, ये वाराणसी के अंदर हो रही है। अब ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटीना, ब्राजील, ये सारे देश जो हैं, इसके अलावा बहुत सारे संगठन हैं जैसे आईएमएफ हो गया, वर्ल्ड बैंक हो गया, डब्ल्यू एच ओ हो गया, तो ये सारे संगठन भी इस मीटिंग का हिस्सा बनेंगे। बेसिकली ये मीटिंग अब आपको समझ में आ जाना चाहिए, कृषि मंत्रालय के द्वारा हो रही तो जाहिर सी बात है कृषि के ऊपर होगी। अब कृषि को इतना महत्व इसलिए दिया जा रहा है, सबसे बड़ा पॉइंट यहां पर आता है, इस वर्ड को याद रखिएगा, फूड सिक्योरिटी का। ठीक है, आप देखते हो जलवायु परिवर्तन होता है या फिर वॉर जैसे हालात होते हैं, ठीक है, तो उस केस में क्या होता है, सबसे बड़ी जो एक सप्लाई चेन में अवरुद्ध होती है वो होती है फूड चेन की। अभी आपने देखा कि black sea green grain initiative start हुआ, बट उसमें रशिया फिर बाहर हो गया। तो सबसे बड़ा संकट जो आता है वो आता है खाद्य पदार्थों को लेके। तो यहाँ पर खाद्य सुरक्षा को और पोषण को किस तरीके से हम लोग अच्छा बेहतर कर सकते हैं, जो हमारा क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसके अनुकूल क्या कृषि को हम लोग बदल सकते हैं, ठीक है। इसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की बात होगी, जरूरी नहीं कि सरकारों का ही ये कर्तव्य बनता है, जो भी प्राइवेट कंपनीज हैं, जो स्टार्टअप्स वगैरह हैं, ये अगर इस फील्ड में कुछ इनोवेशन करते हैं तो उसमें भी यहाँ पर हेल्प करी जाएगी। तो इन सारे टॉपिक्स को लेकर इस मीटिंग में चर्चा हो रही थी। इसके अलावा महर्षि जो था ना, एक इनिशिएटिव भारत की तरफ से स्टार्ट किया गया, भारत की अध्यक्षता में स्टार्ट करा गया। इसका फुल फॉर्म होता है millets and other ancient grains international research initiative, इसको बोल रहे हैं महर्षि। यानी कि अभी आपको पता है 2023 जो है, ठीक है, वो international year of millets Bharat ने उसका इनिशिएटिव लिया था। बाद में यूएन ने 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स घोषित कर दिया। हमको पता है कि मिलेट्स के कितने ज्यादा फायदे हैं। इसी प्रकार जो हमारे प्राचीन अनाज है ना, इसके बारे में लोगों के अंदर, देशों के अंदर जागरूकता फैलाना और उस प्राचीन अनाज की प्रोडक्टिविटी और कैसे बेहतर हो सकती है उसके लिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना, इसके लिए सहयोग की अपेक्षा करी जा रही है। उस वजह से महर्षि इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है। तो इस चीज को ध्यान में रखेंगे। तो आज के Daily Quiz में इतना ही रखते हैं। मैं उम्मीद करता हूं आज का Daily Quiz आपको अच्छा लगा होगा। कमेंट करके जरूर बताइएगा आज का सेशन आपको कैसा लगा। और मैंने आपसे प्रश्न पूछा है आर्टिकल 32 के अंदर जितनी रेट्स हैं कमेंट करके मेरे को बताइए। आपसे मुलाकात होगी Daily Quiz के अगले सेशन में। तब तक आप सभी लोग अपनी पढ़ाई करेंगे, स्वस्थ रहेंगे और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अपने माता-पिता का बहुत सारा ध्यान रखेंगे। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।